Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, Physical Education के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के सीरीज में ये आज बारहवां सीरीज है। दोस्तों, जितने भी क्वेश्चंस सभी टॉपिक्स से टॉपिक वाइज सभी एग्जाम्स में TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सब क्वेश्चनों को एक जगह इकट्ठा करके टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स के प्रतियोगी परीक्षाओं के जितने भी टॉपिक्स हैं उन सभी टॉपिक्स को सिलेबस वाइज मैंने सभी वीडियोज को बनाया हुआ है। आप सभी वीडियोज को चैनल के Playlist में जा कर के वॉच कर सकते हैं। एंड दोस्तों, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहेगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर वन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन सूर्य किरणों से प्राप्त किया जा सकता है? जैसा कि ये कई बार रिपीट हो चुका है, इसका सही आंसर है विटामिन डी। और विटामिन डी का रासायनिक नाम होता है कैल्सीफेरॉल। और विटामिन डी को एंटीरिकेटिक विटामिन, प्राकृतिक vitamin, natural vitamin and kidney hormone भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुमेलित कीजिए। सूची वन और टू को एक दूसरे से सुमेलित करके आपको सही आंसर टिक करना है। तो vitamin A, B, C, D को दूसरे सूची से आपको सुमेलित करना है। तो विटामिन ए हो जाएगा इस रतौंधी। विटामिन ए क्या हो जाएगा? रतौंधी, यानी ए का फोर, ए का फोर किसी में दिख रहा है? जी, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है ए का फोर। जैसा कि इसी से सही आंसर ठीक हो गया, बट सबको मिलाते हैं हम। विटामिन बी, विटामिन बी से क्या होता है दोस्तों? एनीमिया। एंड सी से स्कर्वी एंड विटामिन डी से कौन सा रोग होता है? रिकेट्स, सूखा रोग। तो option number B correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। आपको टिक करना है कि कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है। जैसा कि ए है विटामिन डी सनलाइट, तो विटामिन डी सनलाइट से ही प्राप्त होता है, ये तो सही है।
सुमेलित है। Vitamin B one thiamine, vitamin B one का रासायनिक नाम है, ये भी सही है। Vitamin B two riboflavin, vitamin B two का रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन होता है, ये भी सही है। विटामिन बी थ्री रिकेट्स दिया हुआ है दोस्तों, बी थ्री से पेलाग्रा रोग होता है, जबकि रिकेट्स विटामिन डी से होता है। यही ऑप्शन आपका सुमेलित नहीं है, तो विटामिन ऑप्शन डी सही आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रक्त का थक्का जमने से कौन सा विटामिन संबंधित है? तो आप सबको पता है विटामिन के, जो रक्त के थक्का जमने में सहायक करता होता है, इसको रक्त स्रावरोधी पदार्थ भी कहते हैं। इस श्रेणी वाले व्यक्तियों को ऑपरेशन आसानी से नहीं किया जा सकता जिसमें विटामिन के की कमी होती है, क्योंकि रुधिर बह जाने का डर बना रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन किसके कारण रक्त का थक्का बनता है? तो इसका भी आंसर होगा विटामिन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस विटामिन की कमी से मनुष्य में हेमरेज का खतरा बढ़ जाता है? हेमरेज यानी जिसमें रक्त का थक्का ही नहीं बनता है, रक्त स्राव होता रहता है, उसी को हेमरेज कहते हैं। तो विटामिन के की कमी से हेमरेज रोग हो जाता है, जिसे रक्त का थक्का नहीं बनता है और घावों से अत्यधिक रक्त बह जाता है, इसकी कमी से रक्तहीनता हो जाती है। इसके मुख्य विटामिन के के मुख्य स्रोत है टमाटर, पालक, बंद गोभी, सोयाबीन, मछली, फूल गोभी, गेहूं, अंडा, मांस आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेरी बेरी नामक बीमारी किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो विटामिन बी की कमी के कारण होता है बेरी बेरी। बी वन को थायमिन भी कहते हैं। दोस्तों विटामिन बी क्या करता है? बी बी वन या विटामिन कार्बोहाइड्रेट के उपापचय में सहयोग देता है। स्नायु संस्थान के परिधीय तंत्रिका तंत्र यानी पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, जिसे पीएनएफ भी बोलते हैं, को क्रियाशील करने के लिए यह विटामिन सक्रिय रूप से कार्य करता है। इसकी कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है। थायमिन की कमी से वृद्धि रुक जाती है और भूख में कमी आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? तो दोस्तों विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम है साइनोकोबालामिन, जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है। दोस्तों जितने भी विटामिन हैं उसका रासायनिक नाम याद करने के लिए A B C D E K, इसका याद करने के लिए रथ पर एक टाफी, र से ए का रेटिनॉल, थ से थायमिन, बी का और पर साइलेंट है, ए से एस्कॉर्बिक अम्ल, सी का, क से कैल्सीफेरॉल, डी का, ट से टॉफी, ट से टेकोफेरॉल ई का, फी से फिलोक्विनोन के का और बायोटिन एच का।
B complex,
B complex B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine, B twelve. इसका याद करने के लिए आपका थी राई की निकोपेंट पाई बायोने फास्कर, ये आपका ट्रिक है, जिसमें से बी वन का रासायनिक नाम है थायमिन, बी टू का राइबोफ्लेविन, थ्री का निकोटिनामाइड, बी फाइव का पेंटाथेनिक, बी सिक्स का पायरिडॉक्सिन, बी सेवन का बायोटिन, बी नाइन का फॉलिक अम्ल एंड बी ट्वेल्व का साइनोकोबालामिन। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त अल्पता एवं रक्तगत अव्यवस्था का कारण होता है। रक्त अल्पता एवं रक्तगत अव्यवस्था का कारण होता है, किसकी कमी से रक्त अल्पता हो जाता है? तो इस ऑप्शन में सही ऑप्शन है विटामिन ट्वेल्व की कमी से, बी ट्वेल्व की कमी से रक्त अल्पता हो जाता है, यानी इसमें हीमोग्लोबिन या रक्त की कमी हो जाती है, जिसे एनीमिया या रक्त अल्पता, अल्पता रोग कहा जाता है। हमारे शरीर की शिराओं और धमनियों में जो खून प्रवाहित होता है उसमें करीब आधा भाग रक्त कणों का होता है और यह रक्त कण ऑक्सीजन को शरीर के विभिन्न ऊतकों तक पहुंचाने का कार्य करते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व फॉलिक अम्ल रक्त कणों के निर्माण में सहायक होता है। बी ट्वेल्व क्या करता है? रक्त कणों का निर्माण भी कर, करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि लोहे की कमी से शरीर में कौन सा रोग होता है? तो इसका सही आंसर है एनीमिया। दोस्तों हमारे शरीर में प्रतिदिन आठ से पंद्रह मिलीग्राम लोहे की आवश्यकता होती है, किंतु गर्भवती महिलाओं में लगभग सत्ताईस मिलीग्राम आवश्यकता होती है। लोहा का स्रोत है मांस, अंडे, फलियां, अनाज, हरी सब्जियां आदि। यह हीमोग्लोबिन एचबी यानी साइटोक्रोम एंजाइम का महत्वपूर्ण घटक होता है। तो दोस्तों शरीर में लौह तत्व की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में लौह तत्व की कमी से होने वाला रोग है, तो इसका सही ऑप्शन है जैसा कि अभी तुरंत आपने बताया है, रक्त अल्पता यानी एनीमिया, लौह तत्व की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों very important, vitamin B twelve की कमी से जुड़ा हुआ लक्षण है, कौन सा लक्षण है? त्वचा का पीला पड़ना, मुंह के छाले, दृष्टि से जुड़ी समस्याएं, ये सभी। Option number D correct answer, ये सभी समस्याएं होती है। बी ट्वेल्व में त्वचा पीला पड़ जाता है, मुंह में छाले पड़ जाते हैं, दृष्टि से संबंधी समस्याएं हो जाती हैं दोस्तों, एंड इसमें यादाश्त भी, यादाश्त भी खो जाता है और पक्षाघात होने का भी खतरा होता है। और बी ट्वेल्व नवीन कोशिकाओं में उचित तरीके से गुणित होकर वृद्धि करने की क्षमता भी बढ़ाता है।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन की कमी से याददाश्त खो जाने और पक्षाघात का खतरा रहता है, किस विटामिन की कमी से? तो सही आंसर है vitamin B twelve, option number C. Next question है कि कौन सा विटामिन शरीर की वृद्धि एवं शरीर स्वस्थ रखने के लिए जिम्मेदार होता है? शरीर की वृद्धि एवं शरीर को स्वस्थ रखने के लिए जिम्मेदार विटामिन है vitamin B complex. Vitamin B complex शरीर की वृद्धि एवं शरीर को स्वस्थ रखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीलियक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो सीलियक रोग दोस्तों विटामिन डी की कमी से होता है और यह विटामिन डी और विटामिन बी ट्वेल्व दोनों की कमी के कारण होता है। सीलियक रोग जो होता है वो छोटी आंत को नुकसान पहुंचाता है, जहां पर लोहा जो होता है फोलेट, विटामिन डी और विटामिन बी ट्वेल्व अवशोषित होते हैं। कहाँ पे विटामिन डी और विटामिन बी ट्वेल्व अवशोषित होते हैं? छोटी आंत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है विटामिन सी की कमी से होता है, तो इसका सही ऑप्शन है स्कर्वी। विटामिन सी दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर याद कर लीजिएगा क्योंकि यह पानी में घुलनशील होता है। विटामिन सी घावों को भरने में सहायता करता है, अस्थियों, त्वचा व संयोजक ऊतकों के निर्माण, वृद्धि एवं मरम्मत के लिए भी आवश्यक होता है। यह दांतों या मसूड़ों को स्वस्थ रखता है। इसी कमी से स्कर्वी हो जाता है और यह विटामिन खट्टे पदार्थों में ज्यादा पाए जाते हैं, नींबू, अनानास, अमरूद, आंवला, बेर, सेब, टमाटर, संतरा, हरी मिर्च आदि में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसमें विटामिन सी है? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसमें विटामिन सी है, किसमें विटामिन बी है, ए है। ये एक क्वेश्चन जरूर रहता है दोस्तों, इसको, इसको ध्यान में रखिए के पढ़िएगा। निम्नलिखित में से किसमें विटामिन सी है? आलू, हरी मिर्च, प्याज, अदरक, किसमें है? हरी मिर्च, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर, हरी मिर्च में विटामिन सी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन घाव भरने में सहायक होता है? तो दोस्तों मैं अभी तुरंत बताई हूँ, घाव भरने में, कटे फटे अंगों को मरम्मत करने में विटामिन सी सहायक होता है। इसका रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक अम्ल। इसका सबसे उत्तम स्रोत आंवला होता है। यह खट्टे फलों में पाया जाता है प्रचुर मात्रा में। इसका प्रमुख कार्य ऊतकों में कोशिकाओं को परस्पर बांधे रखने और अंतराकोशिकीय पदार्थ में मैट्रिक्स, कोलेजन तंतुओं तथा दांतों के डेंटाइन के निर्माण में सामान्य अवस्था में बनाए रखने का भी कार्य करता है। इसी कमी से इसका विरोध होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन एस्कॉर्बिक अम्ल का सबसे बढ़िया स्रोत है? यहाँ विटामिन का नाम न देकर के उसका रासायनिक नाम दिया है दोस्तों, इसलिए रासायनिक नाम आपको याद करना बहुत जरूरी है, नहीं तो समझ ही नहीं पाएंगे कि इस विटामिन का क्या पूछा है। तो निम्नलिखित में से कौन एस्कॉर्बिक अम्ल का सबसे बढ़िया स्रोत है? तो option number A correct answer आंवला। आंवला एस्कॉर्बिक अम्ल यानी विटामिन सी की बात कर रहा है, आंवला सबसे ज्यादा विटामिन सी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको सूची वन और सूची टू के मदों को सही मेल करना, सही मिलाना है और कूटों में सही विकल्प चुनना है। तो vitamin D, A, B two, B twelve को मिलाना है आपको रतौंधी, सूखा रोग, एनीमिया, खाज खुजली से। तो सबसे पहले तो हम मिलाते हैं विटामिन ए। विटामिन ए से रतौंधी होता है, ये सभी जानते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए विटामिन ए, बी का वन किसमें है? तो दोस्तों बी का वन, बी और डी दोनों में है। अब देखते हैं अगला कहाँ से निकलता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे विटामिन डी, जिसे रिकेट्स सूखा रोग होता है, तो ए का टू हो गया, ठीक है। तो बी का वन, ए का टू किसमें मिल रहा है? बी का वन, ए का टू ऑप्शन नंबर बी में मिल रहा है। जैसा कि हम लोग क्वेश्चन का आंसर ढूंढ लिया है, फिर भी हम लोग मिलाते हैं। तो विटामिन डी का सूखा रोग हो गया, विटामिन ए का रतौंधी हो गया, विटामिन टू का खाज खुजली खारिज हो गया, सी का four, and vitamin B twelve का हो गया एनीमिया और रक्तता। तो option number B correct answer हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोगों से सुरक्षा प्रदान करने वाले पोषक तत्व हैं कौन है? तो इसका सही ऑप्शन होगा विटामिन व खनिज। दोस्तों विटामिन व खनिज ऊर्जा नहीं देते हैं, ये हमें रोगों से सुरक्षा प्रदान करते हैं। ऊर्जा देने वाले हमारा कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा ये है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व गर्मी एवं ताकत प्रदान करता है? कौन प्रदान करता है? प्रोटीन, विटामिन, जल, कार्बोहाइड्रेट। कौन प्रदान करता है? तो जहां भी गर्मी और ताकत ऊर्जा की बात आएगी वहां पे होगा कार्बोहाइड्रेट। इसमें कार्बोहाइड्रेट शरीर में ताकत ऊर्जा उत्पन्न करने का प्रमुख स्रोत होता है। शरीर को शक्ति और गर्मी प्रदान करने के लिए चर्बी यानी वसा की भांति कार्य करता है। यह चर्बी की अपेक्षा शरीर में जल्दी पच जाता है। एंड प्रोटीन दोस्तों शरीर की ऊतकों का विकास और शरीर के टूट फूट के मरम्मत के लिए आवश्यक होता है। एंड जो वसा होता है हमारे शरीर में सबसे ज्यादा ऊर्जा इससे प्राप्त होती है, लेकिन देर से प्राप्त होती है, जबकि कार्बोहाइड्रेट तुरंत ऊर्जा देने वाला पोषक तत्व है। और वसा जो है संचित ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। यह चर्बी यानी वसा में घुलने वाले विटामिनों के संबंध में महत्वपूर्ण है। और विटामिन जो है पानी और वसा में घुलने वाले विटामिन, कई विटामिन समूह शरीर के अंदर कई रासायनिक प्रक्रियाओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यह हमारे रोगों से सुरक्षा प्रदान करते हैं विटामिन। खनिज जो है हमारे सामान्य उपापचयी क्रियाओं के लिए आवश्यक तत्व होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है कि निम्न निम्न में से किसके लिए भोजन का प्रमुख हिस्सा प्रोटीन होता है? किसके लिए होता है? इसका सही आंसर आपको देना होगा। पहला ऑप्शन है शक्ति प्रधानता वाले खेल, बी है सहनशीलता दमखम प्रधानता वाले खेल, सी है गति प्रधानता वाले खेल और डी है बी और सी वाले खेल दोनों को कहा है दोस्तों। सही ऑप्शन क्या है इसमें? प्रोटीन की बात कहा है तो प्रोटीन से हमारे शरीर के मरम्मत टूट फूट होता है, तो आपको ध्यानपूर्वक आंसर देना होगा। सहनशीलता तो होगा नहीं, गति प्रधान वाला होगा नहीं, सहनशीलता और गति प्रधान दोनों में कार्बोहाइड्रेट की आवश्यकता होती है दोस्तों। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, शक्ति प्रधानता वाले खेल, जिसमें मसल्स की आवश्यकता होती है, मसल्स स्ट्रेंथ की आवश्यकता होती है, उसमें प्रोटीन्स की आवश्यकता होगी। प्रोटीन मांसपेशी, रक्त, चमड़ी और और दूसरे तंतुओं को एवं अंशों को बनाने और उचित अवस्था में बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। यह शक्ति प्रधानता वाले खेल के लिए भोजन का प्रमुख हिस्सा होता है। प्रोटीन के प्रमुख स्रोत में मांस, मछली, फलियां, मटर, सोयाबीन, मूंगफली, दूध, पनीर, अंडे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट लोडिंग परिभाषिक शब्द जो कि खिलाड़ियों द्वारा प्रयोग किया जाता है। ये दोस्तों कार्बोहाइड्रेट लोडिंग जो है एर्गोजेनिक एड्स के अंतर्गत आता है, जो हमारी प्रदर्शन क्षमता को बढ़ाता है। पोषणात्मक पोषणात्मक एर्गोजेनिक एड्स के अंतर्गत आता है। जैसा कि मैंने एर्गोजेनिक एड्स क्या है उसके बारे में डिटेल में बताया हुआ है, आप चैनल के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। दोस्तों कार्बोहाइड्रेट लोडिंग क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट लोडिंग परिभाषिक शब्द जो कि खिलाड़ियों द्वारा प्रयोग किया जाता है का अर्थ है वह ऊर्जा की मात्रा जिसको हम कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? इसका सही ऑप्शन होगा हमारी मांसपेशियों में जमा कर सकते हैं। ठीक है, हमारी मांसपेशियों में जमा कर सकते हैं। यह ऊर्जा की उस मात्रा से है जो खिलाड़ियों को मांसपेशियों में जमा यानी स्टोर होता है। इसका उपयोग सहन शक्ति स्पर्धाओं में प्रदर्शन को बेहतर बनाने के लिए होता है दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोजन की ऊर्जा को मापा जाता है। जैसा कि आप सबको पता है, भोजन की ऊर्जा को कैलोरी में मापा जाता है। Option number C correct answer. Calorie ऊर्जा की इकाई होता है। ऊर्जा की इकाई क्या होता है? कैलोरी होता है। भोजन द्वारा मिलने वाली ऊर्जा की मूल, मूल्य, मूल्यवत्ता को ऊष्मा इकाइयों अर्थात कैलोरी या किलो कैलोरी के द्वारा जाना जाता है। एक कैलोरी ऊष्मा की वह मात्रा है जो एक ग्राम जल का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक होता है, उतना के ही बराबर एक कैलोरी ऊर्जा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे शरीर में ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। तो हमारे शरीर में ऊर्जा का मुख्य स्रोत दोस्तों कार्बोहाइड्रेट्स होता है। कई बार बता चुकी मैं, कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है, प्रचुर स्रोत नहीं, सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है। सबसे ज्यादा ऊर्जा तो वसा में पाया जाता है। सबसे महत्वपूर्ण स्रोत इसलिए है क्योंकि ये तुरंत ऊर्जा प्रदान करता है। कार्बोहाइड्रेट्स मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं दोस्तों। कौन कौन से दो प्रकार के होते हैं? एक जटिल कार्बोहाइड्रेट, एक, एक सरल, सरल एंड जटिल, दो प्रकार के होते हैं, साधारण यानी सरल एवं जटिल। दोस्तों साधारण कार्बोहाइड्रेट को दो भागों में बांटा गया है, मोनोसैकेराइड एंड डाइसैकेराइड, एंड जटिल कार्बोहाइड्रेट को कहते हैं पॉलीसैकेराइड। तो सरल शर्करा, शर्करा जिसमें मोनोसैकेराइड एंड डाइसैकेराइड आता है, मोनोसैकेराइड यानी जिसमें शर्करा ग्लूकोज का एक अणु से निर्माण होता है, डाइसैकेराइड का मतलब होता है शर्करा का दो अणु पाया जाता है, एंड पॉलीसैकेराइड का मतलब होता है शर्करा का दो से अधिक अणु से बनता है। तो सरल शर्करा में मोनोसैकेराइड डाइसैकेराइड आता है, तो मोनोसैकेराइड में ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज आता है, डाइसैकेराइड में माल्टोज, सुक्रोज, लैक्टोज आता है। ये सभी हुए आपके सरल शर्करा। एंड जटिल शर्करा में आपके यानी पॉलीसैकेराइड में glycogen, starch, cellulose and chitin आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि रासायनिक संगठन के आधार पर कार्बोहाइड्रेट्स को कितनी श्रेणियों में बांटा गया है? रासायनिक संगठन के आधार पर कार्बोहाइड्रेट्स को कितनी संख्या में बांटा गया, बांटा गया है, कितनी श्रेणियों में? तो इसका सही आंसर होगा option number C correct answer, तीन श्रेणियों में बांटा गया है। कौन कौन से अभी तुरंत बताई हूँ, मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड, तीन श्रेणियों में बांटा गया है रासायनिक संगठन के आधार पर।
तो दोस्तों आज बस इतना ही, और बचे हुए जो क्वेश्चंस है नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा दोस्तों। दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आता होगा। एंड दोस्तों एक एक क्वेश्चन को मैं एक्सप्लेन करके बता रही हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। एंड दोस्तों जितने भी टॉपिक्स बचे हुए हैं अभी थियोरिकल टॉपिक भी, उन सबको भी मैं धीरे धीरे पूरा करती रहूँगी। एंड जो आपके टेस्ट सीरीज चल रहा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, ये डेली बेसिस पे चलता रहेगा। तो दोस्तों अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए हमारे चैनल पे आप बने रहिए, आपको हर एक टॉपिक मिलेगा यहाँ पे। तो दोस्तों चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी नेक्स्ट टाइम उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।